हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो और चैनल एजूगेटिंग ओल इस वीडियो में आपके लिए स्टेट इंजरिंग कॉलेजिस बताऊंगा लो परसेंटाइल के लिए मतलब हाई के लिए बताऊंगा बहुत ज्यादा हाई पर तो नहीं क्योंकि जिसकी ज्यादा अच्छी कांसलन leadu को साथ के साथ विए थमिए जिए की कूं पह לाटे समय कि कॉंपस ने करने están करने के लिए सबसेंटाइल का मैंि नो मैंटर सकते हैं लेकिन बहुत ज्यादा है तो प्पलेक्स हो जाएगा तो उसमें आप अपनी स्टेट का नेटि ट्रिप्लाइटी तो आपको बहुत शारे फिल व derived जत्रे भी है जो आपको लगे दूर का आप नहीं जाओँगे आप योई कर सकते ज्यायद अच्छा नहीं तो आप ना करें उसे बाकि आपको सारे आपको नाइट तो अपनी स्टेट इंजिनिंग कॉलेजी तो स्टेट कॉलेजी यार मैं स्टेट वाइस बताऊंगा आपको एक एक स्टेट से लता हूं मैंने काफी वीडियो में बता रखा है अलग-अलग सेपरेट वीडियो बना रखी है लेकिन नए इस्टुएंट्स आते हैं फिर उनके कमेंट आत सब्सक्क्राइए सब्सक्राइब यहां पर अमीटी है देखो कुछ कॉलेजिस पहले में बता जेता हूं जिनकी परसेंटाइल बहुत कम है चाहे उनकी रैंक 10 लग आई है उनके लिए कुछ कॉलेजिस मैं स्टार्टिंग में बता देता हूं जो कॉलेजिस उनकी हेल्पफुल होंगे और वो काफी अच्छा प जाती है तैन लाक लेगं मैं स्टूएंट्स में वीडियो देख रहे हैं सब किसी न किसी को कॉलेज मिली जाएगा सब को मिली जाएगा और नेक्स आपको गलगोट यादव वह भी आपको मिली जाएगा नेक्स आपका ITM ग्वाल रहा है टेक्टनो इंडिया उन्वर्सिट करें यहां पर भूसकता है मैं तो आपका जैपूर वाला इसकी कुट थोड़ी हाई जाती हो नटावाली कम जाती है ऐसा कुछ हो सकता है लेकिन बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होगा कॉलेज मिल जाएगा नेक्स हम बात करते हैं यूपी के कॉलेजिस की बात कर रहे थे तो आपका JSS Academy आरीसी आजम गड़ है आपका HBTI कानपूर मैं ने बताई दिया उसका प्रोसेजर जो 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 मैं बता रहूं इनका स्टेट गाउंसिंग से एक आपका अजय कुमार गर्ग इंजिरिंग कॉलेज गाजियावाद में करता तो अजय कुमार गर्ग इंजिरिंग क कॉलेज है आपका बिट पटना तो है मुझफर पूर्ट इंस्टिट ऑफ टेक्नोलोजी दरबंगा इंजिरिंग कॉलेज बक्तियारपुर कॉलेज ऑफ इंजिरिंग पटना में है और आपका NCI है NCE दो जगए आपका चड़ी एन गया और बीपी मंडल कॉलेज ऑफ इंज चाली के कॉलेज ऑफ इंजिरिंग एंड मैनेजमेंट ना लंगा तो काफी सारी कॉलेज देखो अब बात करते हुं हर्याणा की स्टुन के काफी कमेंट आते हैं मैं कहूंगा जिसकी 9080 से ऊपर आ रही है वह वाई एंसी फरीदाबाद के लिए काफी अच्छा कॉलेज है ह तो आपका है बाकी इसके अलावे में बता जेता हूं उसे चोड़के तो दीन बंदू छोटो राम उनिवर्सिटी आहां वे गीता इंजिनिंग कॉलेज यह भी सही है मानव रचना उनिवर्सिटी यह वाई इंसी फरीदाबाद इस बेस्ट पानीपत इंजिनिंग टेक्नो इस बेटर डो आप उसे जॉच गर सकते हैं जिनको नहीं मिल रहा हूँ उनके लिए बता रहा हूं बाकि जिनको मिल रहा हो चैने लग रहा हूं मुझें रागा उन्हें भी इस्टेट में ट्राय करना क्योंकि कुछ नहीं पता की नहीं मिल पाई-टी कुरुषित या वह ब लिड्राव उनिवर्सिटी एक उसे लिए और इसकी कॉंसिलिंग स्टार्ट हो चुकिए 15 से इसकी कांसिलिंग चल रही है आप कर सकते हैं अपना रेस्टेशन वगरा सारी चीज़ें चॉइस फिलिंग तो इसकी कंसिल रही है जो करना हो आउट साइड इस्टेट्स के भी गर सब्सक्राइब करते हैं महाराष्ट में आपका पूरे इंस्टीट आफ कंप्यूटर टेक्नोलोजी पूरे और कॉलिज ऑफ इंजिरिंग पूरे यह काफी बेस्ट है अगर आपको इसमें मिल जाता है वैलन गूर्ड नहीं तो आपका और भी काफी सारे कॉलेज़ पूरे में इसके लिए काफी अच्छा है सरदार पटेल इंस्टीट आफ टेक्नोलोजी मुंबई विश्व कर्मा इंस्टीट आफ टेक्नोलोजी मुंबई आपका डीजे सांगवी कॉलेज ऑफ इंजिरिंग जुहू मुंबई में है यह भी आपका थडोमल सहानी इंजिरिंग जोदपूर में है तो काफी सारे कॉलेज है गुजरात में आपका डीए डवलाई सीटी है गांधी नगर में लडी अहमदाबाद में मैंने थोड़ा सर्च वगर रखिया जहां तक मैंने देखा तो काफी कम कॉलेज है इतने नहीं है मतलब और स्टेट करें मिल जाएंगा आपको महरा समय गुजरात में इंजिरिंग कॉलेज की कमी है और जो हैं तो काफी मतलब इतने अच्छे नहीं है जारखन में प्राइविट कॉलेज की बात करें तो बिट मेसरा है बिट मेसरा के अलावाद थोड़ा बहुत सिंदरी को सब्सक्राइब तो यह सारे कॉलेज हैं वहाँ पर कोई खास बहुत ज्यादा कॉलेज नहीं है लेकिन और भी कुछ कॉलेज जहारखन के चलो उन्हें भी मैं आपको बता देता हूं क्योंकि आखिर हो सकता है आपको उनसे है थोड़ी सी हैल्प मिल जाए क्योंकि आपका ज इसको बिठ में साथ नहीं मिलता है फिर मैं कॉलिज बताता हूं आपको फिर आप गुरु गोविंद इंजिनिंग कॉलेज बोकारों ले सकते हैं यह नहीं वाग बेट सिंद्री बेट में स्था के बाद अगर आप कोई आपको मिलता है तो आप इपका निबल एफट मतलब इतने नहीं है लेकिन MP में मैंने देखा MP काफी ज़्यादा कॉलिज है आप हरियाना में भी सही है जिस अगर्डिंग छोटी स्टेट है कॉलिज काफी है वहां पर भी उत्तरा खेंड वगर में भी देखा मैंने वहां पर भी काफी है तो और स्टेट के बता जेता हूं मैं थोड़ ऐसा आपका MP महरास इन सबका मैंने बताई दिया आपको अब बात करें वेस्ट बंगाल के वेस्ट बंगाल में आपका थोड़े जो दिक्कत है वह यह आपका जे कुछ कॉलिज है जो आपको आपका जे मेंस के स्कूर से देते हैं तो जो बहुसार इस्टुएंट इस एक्जम द तो वो कमेंट सेक्षन बताना आप लिए कोलेई कोलेज बता जाल पैट गुड़। engeland college और जल्पाय गुडि में ही है आपका जलप्ए गोर्मेंट ऐफर के बात के ईए उंस्ट्टिटीट अफ टेक्शनोलोजी और परा इन्स्ट्टिट्ट इंचनेरिंग एन टेखनलोजी कोलकाता में तो वेस्टमंगाल में काफी कॉलेजिस हैं अब कुछ WBJ इसे हैं जैसा कि आप सबको पता है तो उसमें दिक्कत आज यह नहीं दिया होता है जिनका काम इसको रहा होता है एक सब्सक्राइब करता हूं आपके ट्रपाइटर नाइटी के बात नहीं क अब गुवाहटी उनिवर्सिटी है बात करें उत्राखंट के इस्टूएंट के तो अपका डिएटी उनिवर्सिटी है जीए दहरादून है और पौडीकरवाल में भी है आपका UPS लेकिन UPS जो उसकी फीस थोड़ी जादा होती है एक आपका GBPEC है यह थोड़ा रेमोट ए तो और कोई खास मिले नहीं और आप कहेंगे तो ती लंगाना के भी मैं थोड़े से कॉलेज बता हूं बागी कुछ स्टेट्स है जाएंगी तो उनका कमेंट सेक्षिन आप बताना उनकी लिए मैं यह कॉल वीडियो बना दूंगा ती लंगाना की बात करें तो आपके हैदरा कि आगे पीछी घूमते हैं है मोश्ति तो ती लंगाना का यूनिवर्सिटी कॉलिज ओफ इंजिनिंग ओस्मान यूनिवर्सिटी हैदराबाद में जे एंट्यू हैदराबाद सी बी आईटी गंदीपत यह अपका है विट्स हैदराबाद आपको पता ही होगा आप लोगो करेंगे उसकी नेक्स वीडियो आजाएगी और आपकी चॉइस फिलिंग की वीडियो आजाएगी लिस्ट ऑफ कॉलेज बताँगा पर संटेल वाई और इस वीडियो को शेयर करने चाहिए था क्योंकि आज सबको स्टेट कॉलेज की इन्फॉर्मिशन चाहिए जो बहुत सा क्कॉर्णी को बबना लूँ आपका कमेंट उसमें आ जाए और नहीं तो उसके ऊपर में वीडियो बना दूँँआ के ओपर तो ऐसा आ यह सारा नहीं नहीं ने खर पाया तो आपको जाँसे नहीं दो वीडियो करते ना और चैयल पर नजाए तो सब्स्राइब कर स्बस्रा